प्रश्न नंबर छत्तीस क्या कहता है, एक पेड़ पर कुछ तोते और कुछ कबूतर क्रमशः सेवन Ratio नाइन के अनुपात में बैठे हैं। एक घंटे बाद आठ तोते उड़ जाते हैं, आठ तोते उड़ जाते हैं, क्या कर जाते हैं, उड़ जाते हैं, और छह कबूतर और दस गौरैये आकर बैठ जाते हैं। अब पेड़ पर तोते और कबूतर का अनुपात एक अनुपात चार है। अब पेड़ पर तोते और गौरैये का अनुपात ज्ञात करना। तो देखो सबसे पहले तो हमें ज्ञात क्या करना है, कितने प्रकार के इसमें पक्षी बैठे हैं। देखो पहला तो तोता बैठा, कौन बैठा है, एक तो तोता बैठा है, दूसरा कबूतर बैठा, कौन बैठा है, कबूतर, और एक बैठा है गौरैया, कौन सा, गौरैया, गौरैये यानी गौरैया बैठा, क्या बैठा है, गौरैया बैठा। अब होगा क्या इसमें, देखो पहले तो इसका अनुपात था सेवन अनुपात नाइन, अभी गौरैया को छोड़ दो, गौरैया की बात ही नहीं हो रही है, अभी तोते और कबूतर की बात हो रही है। हुआ क्या, एक घंटे बाद आठ तोते तो उड़ जाते हैं, क्या हो जाते हैं, आठ तोते उड़ जाते हैं और छह कबूतर आकर बैठ जाते हैं। ठीक है, तो मैं इस प्रकार से लिख सकता हूँ नहीं, देखो सेवन एक्स और नाइन एक्स। ठीक है, अब हुआ क्या भाई, इसमें तोते तो उड़ जाते हैं नहीं, आठ तोते उड़ जाते हैं और छह कबूतर आकर बैठ जाते हैं, और उसका अनुपात क्या हो जाता है, एक अनुपात चार हो जाता है, यही है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले वज्र गुणा करना पड़ेगा। वज्र गुणा करते ही ये हो जाएगा, देखो इसको हम लिख सकते हैं अट्ठाईस एक्स, क्या लिख सकते हैं, अट्ठाईस एक्स माइनस बत्तीस, माइनस बत्तीस, अट्ठाईस एक्स माइनस बत्तीस, ये हो जाएगा नाइन एक्स, ये हो जाएगा nine x mine plus six, plus six. अब होगा क्या, देखो अगर मैं इसको इधर लेकर आता हूँ तो ये हो जाएगा अट्ठाईस एक्स माइनस नाइन एक्स बराबर ये उधर जाकर बत्तीस हो जाएगा प्लस में, और ये ठीक है, ये देखो इसमें से अगर हम निकालेंगे तो यहाँ पर बचेगा उन्नीस एक्स बराबर ये कितना हो जाएगा अड़तीस, कितना हो जाएगा अड़तीस, यानी एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, दो आ रही है, एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, दो आ रही है। अब हुआ क्या कि भाई इसमें अब पेड़ पर तोते और कबूतर का अनुपात ज्ञात करना, देखो तोते और कबूतर का अनुपात ज्ञात करना, यानी अब x बराबर है दो, x बराबर दो है, तो अब तोते कितने हैं, तोते कितने हैं, तोते देखो चौदह में से आठ जाएगा, चौदह में से आठ जाएगा, तोते कितने बचे हैं, चौदह में से आठ जाएंगे, छः तोते बचे, कितने तोते बचे हैं, और गौरैया दस है, गौरैया दस है, इसको काट दो, दो से कटेगा तीन बार, ये दो से कटेगा पाँच बार, यानी तीन अनुपात पाँच, यानी तीन अनुपात। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन क्या कहता है, रुपये पाँच सौ पचपन को ए बी व सी में एक अनुपात चार एक, एक बटा चार अनुपात एक बटा पाँच अनुपात एक बटा छः के अनुपात में विभाजित करना था, लेकिन हुआ क्या, गलती से चार अनुपात पाँच अनुपात छः में विभाजित कर दिया, तो सी द्वारा कितनी राशि पहले प्राप्त हुई और अब अब कितनी राशि प्राप्त हुई, इसके बीच में हमें कितनी अधिक राशि प्राप्त हुई। तो देखो सबसे पहले तीन व्यक्ति है, कितने व्यक्ति है, तीन व्यक्ति। देखो ए बी और सी, ये तीन प्रकार के व्यक्ति है। देखो होता क्या है इसमें, सबसे पहले इसको विभाजित किसमें करना था, देखो इसमें हुआ क्या, एक तो सही अनुपात में, एक तो सही और एक होता है गलत, दो तरीके से इसमें विभाजित किया गया। तो सबसे पहले हुआ क्या कि एक बटा चार अनुपात एक बटा पाँच अनुपात एक बटा छः के अनुपात में विभाजित विभाजित करना था, यानी सही अनुपात कौन सा है, एक बटा चार, एक बटा पाँच और एक बटा छः, ये अनुपात सही है। लेकिन हुआ क्या इसमें ये अनुपात गलत जो अनुपात है ये दिया गया। ठीक है, हुआ क्या कि पाँच सौ पचपन रुपये को इस अनुपात में बांटा गया, इस अनुपात में बांटा गया, इसका टोटल कितना है, इसका टोटल है पंद्रह, कितना है पंद्रह। लेकिन हुआ क्या इसमें पाँच सौ पचपन रुपये को पंद्रह अनुपात में, यानी इसमें पंद्रह का भाग देंगे, कितना, देखो कितनी बार कटेगा, तीन बार कटेगा। ठीक है, पीछे बचेगा दस, पीछे बचेगा दस और पंद्रह सात एक सौ पाँच यानी सैंतीस बार, यानी सैंतीस गुना, इसका कितना, सैंतीस गुना। देखो तो अब सी का ज्ञात करना, तो यहाँ पर सी को कितनी राशि मिली, कितनी राशि मिली, दो चार अट्ठारह चार बाईस, ठीक है, यानी दो सौ बाईस रुपये यहाँ पर मिले किसको, सी को। लेकिन सही अनुपात में अगर बांटा, अगर ये बट्टे में दिया हुआ तो इसका एलसीएम लेकर करते हैं, यानी बारह से ऊपर नीचे गुणा करेंगे। देखो इसका एलसीएम कितना है, इसका एलसीएम कितना हो गया, इसका एलसीएम हो गया देखो साठ, कितना हो गया? साठ, इसका एलसीएम होता है साठ, यानी साठ को ऊपर नीचे से गुणा करेंगे, इसमें भी साठ से गुणा करेंगे, इसमें भी साठ से गुणा करेंगे, तो ये हो जाएगा पंद्रह अनुपात, ये हो जाएगा बारह अनुपात, ये हो जाएगा दस। यहाँ पर देखो इसका योग कितना आ रहा, यहाँ पर योग आ रहा है पच्चीस और सैंतीस, कितना योग आ रहा है? यहाँ पर सैंतीस आ रहा है, इसका योग कितना आ रहा है? सैंतीस, यानी हमें पाँच सौ पचपन रुपये को सैंतीस से भाग देना पड़ेगा। कितना, सैंतीस से, सैंतीस से भाग देते ही कितनी बार कटेगा ये, छः बार कटेगा। कितनी बार कटेगा, हाँ कितनी बार कटेगा भाई, देखो इसमें सैंतीस, सैंतीस से कितनी बार कटेगा, पंद्रह बार में, कितना बार में, पंद्रह बार में, ये कितनी बार कटेगा, पंद्रह बार। अब देखो इसमें सी की वैल्यू क्या है, दस है, यानी अगर हम पंद्रह को दस से गुणा करेंगे, पंद्रह को दस से गुणा करते ही हमें एक सौ पचास रुपये मिलेंगे, एक सौ पचास रुपये मिलेंगे। हुआ क्या देखो अब कितना अधिक प्राप्त हुआ, पहले कितना अधिक प्राप्त हुआ, देखो अब, अब तो इनको मिल रहे हैं एक सौ पचास, कितने मिल रहे हैं? एक सौ पचास, और पहले कितने आ, मिल रहे थे? दो सौ बाईस रुपये अधिक मिले थे पहले, कितना, तो बहत्तर, इसका उत्तर हो जाएगा सेवेंटी टू। इसका नंबर थर्टी एट क्या कहता है, एक सौ सत्रह रुपये की राशि को एक बट्टा दो अनुपात एक बट्टा तीन अनुपात एक बट्टा चार में विभाजित करने की जगह गलती से दो अनुपात तीन अनुपात चार में विभाजित कर दिया, तब किसके हिस्से में ज़्यादा राशि और कितनी अधिक आई, और ये हमें ज्ञात करना। यानी तीन व्यक्ति है, मान लो कोई तीन व्यक्ति है, एक तो है एक्स, एक है वाई, एक है जेड, तीन व्यक्ति है। पहले हुआ क्या, देखो इसमें एक तो सही अनुपात है, ठीक है, और एक गलत अनुपात है।
गलत अनुपात है। सही अनुपात में यानी इसको कौन सा सही अनुपात में बांटना था, यानी इसको एक अनुपात एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा चार में बांटना था, लेकिन हुआ क्या, उसने दो अनुपात तीन अनुपात चार में बांट दिया। ठीक है, तो हुआ क्या, इसका योग आ रहा है नौ, कितना, नौ आ रहा है, लेकिन प्रश्न क्या कहता है कि इसका योग एक सौ सत्रह है और अनुपात कहता है नौ है, तो अगर हम इसको काटेंगे तो तेरह नम एक सौ सत्रह यानी तेरह गुणा, ठीक है, तेरह गुणा। तो देखो यहाँ पर इसको क्या हुआ, इसको कितने रुपए मिल रहे थे भाई, इसमें एक्स वाई जेड है, यानी एक्स को यहाँ पर छब्बीस रुपये मिल रहे थे, यहाँ पर इसको उनतालीस रुपये मिल रहे थे और यहाँ इसको बावन रुपये मिल रहे थे। देखो उसी प्रकार से अगर हम सही वाले अनुपात को ज्ञात करें तो देखो ये बट्टे में दिया हुआ, इसको एक प्रॉपर संख्या में बदलने के लिए इसका एलसीएम लेकर गुणा करते हैं, यानी इसका एलसीएम कितना आ रहा, इसका एलसीएम आ रहा है बारह, कितना बारह, यानी बारह को सबको गुणा करेंगे, यानी बारह को इस एक बटा दो में गुणा करेंगे तो इसका मान छः आ जाएगा, बारह को अगर एक बटा तीन से गुणा करेंगे तो इसका मान चार आ जाएगा, अगर बारह को एक बटा चार से गुणा करेंगे तो इसका मान तीन आ जाएगा। देखो अब इस अनुपात का योग क्या दे रखा, इस अनुपात का योग दे रखा तेरह, कितना तेरह दे रखा, कितना दे रखा है तेरह दे रखा। अब हुआ क्या, इस अनुपात का योग भी तेरह दे रखा, इस अनुपात का योग तेरह दे रखा, अनुपात तो कहता तेरह है इसकी वैल्यू, और ये प्रश्न कहता है नहीं एक सौ सत्रह रुपये थे, एक सौ सत्रह रुपये तो है, और इसका कितना गुणा आ जाएगा नौ, इसका नौ गुणा। तो देखो अब हुआ क्या इसमें, यानी इसमें x को कितने रुपए मिल रहे थे, चौवन रुपये, ठीक है, यहाँ पर y को छत्तीस रुपये और z को इसमें सत्ताईस रुपये मिल रहे थे, ठीक है। तो देखो इसमें सबसे अधिक किसको राशि मिली, सबसे अधिक इसमें देखो यानी यहाँ पर इसको चौपन मिल रहे थे और अब इसको छब्बीस मिल रहे हैं, छब्बीस मिल रहे हैं। यहाँ पर देखो यानी सी यानी जो ये सॉरी ये जेड है ना, जेड को पहले राशि मिल रही थी कितनी, बावन रुपये, कितनी बावन रुपये, अब कितनी मिल रही है सत्ताईस रुपये मिल रही है, अब कितनी सत्ताईस रुपये मिल रही है। ये कहता है कि तब किसके हिस्से में ज़्यादा राशि, ज़्यादा राशि यानी इसको जेड को बावन रुपये मिल रहे थे लेकिन अब सत्ताईस रुपये मिल रहे हैं, यानी ज़्यादा किसको मिल रही थी, जेड को पहले ज़्यादा मिल रही थी, अब इसमें कम मिल रही है, ठीक है, ये प्रश्न है। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन क्या कहता है, यदि आठ सौ रुपये को अनिल, सुनील और जय में इस तरीके से विभाजित किया जाए कि अनिल के हिस्से में सुनील से चार गुना आता हो और सुनील के हिस्से में जय से तीन गुना आता है, तो हमें जय का हिस्सा ज्ञात करना है। तो मान लो इसमें तीन व्यक्ति कौन कौन से हैं, तीन व्यक्ति इसमें देखो, एक तो है अनिल, कौन है, एक है अनिल और दूसरा है सुनील और तीसरा है जय, ठीक है। ये प्रश्न क्या कहता है कि अनिल के हिस्से में सुनील से चार गुना, सुनील से चार गुना आता है और सुनील के हिस्से में जय से तीन गुना आता है। यानी इसको देख लो, अगर हम इसको x माने, अगर हम इसको x माने तो देखो सुनील इसका तीन एक्स हो जाएगा, और अगर हम इसको इसका तीन गुना माने, इसका चार गुना यानी बारह एक्स, कितना? बारह एक्स। देखो ये प्रश्न क्या कहता है, प्रश्न यही कहता है, प्रश्न क्या कहता है, प्रश्न बोल रहा है कि अनिल के हिस्से में सुनील से चार गुना, मान लो अनिल के हिस्से में सुनील से चार गुना, यानी सुनील का अगर तीन एक्स है तो अनिल का बारह एक्स होगा, यानी चार गुना। और सुनील के हिस्से में जय के हिस्से से तीन गुना आता है, यानी सुनील के हिस्से में जय के हिस्से से तीन गुना, यानी एक्स का तीन गुना तीन एक्स होता है, होता है कि नहीं होता है? तो सुनील का चार गुना अनिल का आता है, यानी बारह एक्स। हमें इस अनुपात में विभाजित कर दिया है। देखो टोटल रुपए हमारे पास कितने हैं, आठ सौ रुपये है। टोटल रुपए हमारे पास कितने हैं, आठ सौ रुपये है। होता क्या, अगर हम इसको x, x और x को कैंसिल करेंगे तो अनुपात बचेगा बारह अनुपात तीन अनुपात एक बचेगा। इन अनुपातों का योग सोलह आता, कितना आता है, सोलह आता। लेकिन प्रश्न क्या कहता है, प्रश्न कहता है कि ये अनुपात में सोलह ना होकर टोटल जो रुपए इनके हिस्से में आ रहा है ना तीनों के, ये आठ सौ रुपये आ रहे हैं। कितने रुपए, आठ सौ रुपये आ रहे हैं। लेकिन प्रश्न कहता है सोलह रुपये आ रहे हैं। अगर हम इसको काटेंगे तो कितनी बार कटेगा, पचास बार। कितनी बार, पचास बार। अब ये कहता है जय के हिस्से, जय का हिस्सा ज्ञात करना, यानी जय का हिस्सा तो एक है, अगर हम पचास को एक से गुणा करेंगे तो हमारे पास जय का हिस्सा आ जाएगा, यानी पचास रुपये मिलेंगे। किसको, जय को पचास रुपये मिलेंगे। अगर हमें अनिल का हिस्सा ज्ञात करना तो बारह से गुणा करो, अगर हमें सुनील का हिस्सा ज्ञात करना तो तीन से गुणा करो, सुनील को तीन सौ रुपये मिल, सुनील को डेढ़ सौ रुपये मिलेंगे और इसको मिलेंगे छः सौ रुपये। फोर्टी आलिया, दीपिका और रणबीर ने रुपये रुपये चार सौ सत्ताईस की राशि को इस तरह बांटा है कि आलिया की हिस्सेदारी का तीन गुना, दीपिका की हिस्सेदारी का चार गुना और रणबीर के हिस्सेदारी का सात गुना, सब आपस में बराबर है। इसमें तीन व्यक्ति है, कौन कौन से, एक तो आलिया है, दूसरी दीपिका है और तीसरा रणवीर है। कौन है, रणवीर। तो वह क्या देखो, आलिया का तीन गुना, आलिया का तीन गुना और दीपिका का चार गुना, दीपिका का चार गुना और रणबीर का सात गुना आपस में बराबर है। आपस में क्या है, बराबर है। ये देखो ये बराबर है, आपस में क्या है, बराबर है, आपस में बराबर है। तो अब हमें ज्ञात क्या करना, रणबीर का हिस्सा इस राशि में कितना है, चार सौ सत्ताईस रुपये जो बांटे ना इन तीनों ने, इसमें रणबीर का हिस्सा कितना है। तो सबसे पहले अगर हमें आलिया का हिस्सा ज्ञात करना है तो आलिया को छिपाओ और इन दोनों का आपस में गुणा करो, तो आलिया का यहाँ पर हो जाएगा अट्ठाईस अनुपात देखो अगर हमें दीपिका का ज्ञात करना तो दीपिका को छुपाओ और रणवीर और आलिया को आपस में गुणा करो, ये हो जाएगा ट्वेंटी वन। देखो आगे अगर हमें रणवीर का ऐसा ज्ञात करना, रणवीर को छुपाओ, उन आपस में गुणा करो, ये जगह बारह, कितना हो जाएगा बारह। अब हुआ क्या कि चार सौ सत्ताईस रुपये टोटल, कितने चार सौ सत्ताईस रुपये इस अनुपात में बांटा, यानी ये कितना हो जाएगा अट्ठाईस प्लस इक्कीस प्लस बारह, यानी इस टोटल इनका योग हो जाएगा कितना, कितना हो जाएगा तीस, चालीस, चालीस, साठ और इकसठ, कितने हो जाएगा इकसठ, कितना होगा इकसठ, कितना होगा इकसठ। ये कितना गुणा है, यानी देखो इकसठ की वैल्यू दे रखी है चार सौ सत्ताईस, यानी कितना गुणा लगभग इसका आ, सात गुणा, कितना दे रखा सात गुणा, कितना दे रखा सात गुणा। अब हमें रणवीर का ज्ञात करना, तो रणवीर, रणवीर का अनुपात कितना आया बारह, कितना आया बारह, बारह को सात से गुणा करेंगे यानी बारह साता चौरासी, एट्टी फोर इसका उत्तर होगा। इसका क्या उत्तर होगा एट्टी फोर उत्तर होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो।